नमस्कार, मैं संचिता भट्टाचार्य आप सभी का स्वागत करती हूँ National Institute of Open Schooling में। एंड हमारा आज का प्रोग्राम है पेंटिंग, विषय है पेंटिंग और टॉपिक है Deccan school of art. और इस टॉपिक में चर्चा करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारी expert miss Komal Pandey. Komal Pandey ji assistant curator है नेशनल म्यूज़ियम में। I welcome you ma'am.
Thank you.
और हम अपना चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि आज हमारा चर्चा का विषय है Deccan school of art.
Portraiture हम किसे कहते हैं? राजाओं ने, अपने रानियों ने अलग अलग अपने पोज में, पोस्चर में, कहीं टेरेस पे खड़े होकर, कहीं कभी कोई फूल पकड़े हुए या कोई चीज़ देखते हुए या अपनी मशहूर तलवार के साथ, इस तरीके से अलग अलग तरीके के स्टैंसेस में पोर्ट्रेचर बनवाए। ये उनका फेस है जो कि हम देख रहे हैं। और एक और, जैसे मैंने आपको एक पहले वाली पेंटिंग में बताया था कि हम कला को पढ़ते किस तरीके से हैं, इस ये जो हमारे सामने पेंटिंग है ये बीजापुर की है और करीब सेवनटीन सेंचुरी के आसपास की है। और इसको भी हम पूरा डिटेल में एक बार देखते हैं कि हम इस पेंटिंग में क्या देख सकते हैं।
हम्म।
यदि हमारे सामने कला आती है तो हम उसको कैसे देखें, कैसे समझें। पूरी पूरी चित्रकला ये है, पूरा चित्र ये है। अब आप इसमें देखिए सेंटर में there is a lady figure that is standing, जिसको कि हमने योगिनी आइडेंटिफाई किया है। योगिनी, इसको योगिनी के तौर पर पहचाना गया है। और इस तरीके से पूरा जो पैनल है पेंटिंग का, इसमें सेंटर में देखिए आप देर इज़ योगिनी जो कि खड़ी हुई हैं। एक तरफ देखिए आप किस तरीके से जो फूल पौधे बने हुए हैं, उनको मैंने जूम करके आपको दिखाया है कि किस तरीके से जो छोटी-छोटी बारीकियां हैं उनको कितने ध्यान से कलाकार ने उकेरा है। और किस तरीके से थोड़े-थोड़े प्लांट्स हैं, शर्ब्स हैं, फ्लावर्स हैं, किस तरीके से पेड़ हैं, ट्रीज़ हैं। और बहुत पीछे अगर आप राइट हैंड साइड कॉर्नर में देखिएगा तो ऊपर एक तरीके के पर्सपेक्टिव हमें दिख रहा है, एक तरीके का पर्सपेक्टिव दिख रहा है कि उसमें घर किस तरीके से बने हुए हैं, पिंक कलर के माउंटेन्स किस तरीके के हैं। तो कभी भी जब हम किसी पेंटिंग को देखते हैं तो ये हमें मिनिएचर पेंटिंग की या लघु चित्रकला की यही खास बात है कि हमें उसे एकदम गौर से देखना पड़ता है। और बल्कि यहाँ तक कि जो लोग इस विषय में काम करते हैं वो कहते हैं कि जो मिनिएचर पेंटिंग है, जो लघु चित्र है, वो देखने की चीज़ नहीं है, वो बल्कि पढ़ने की चीज़ है।
हाँ।
आप उसके एक एक विजुअल मोटिव को, एक एक विजुअल एलिमेंट को, एक एक कलर को, शेडिंग को आ, किस तरीके से पढ़ते हैं, किस तरीके से समझते हैं, इसको हम बेसिकली एक तरीके से आर्ट हिस्ट्री या कला कला का अध्ययन कहते हैं। सिमिलरली मैं पोर्ट्रेचर की बात कर रही थी, ये एक और पोर्ट्रेचर है हमारे सामने जो कि बीजापुर के सुल्तान का है, इब्राहिम आदिल शाह टू, और ये हॉकिंग करते हुए दिख रहे हैं। अब हॉकिंग क्या है, ये एक हॉबी हुआ करती थी मुग़लों की, बादशाहों की।
बादशाहों का।
उसमें वो क्या करते थे कि अपना जो फाल्कन होता था उसके साथ हॉकिंग की जाती थी। और यहाँ पे आप क्लियरली देखिए, he is the king has been shown seated on the horse. ये तो एक हम कोई भी देखेगा वो देख लेगा, लेकिन जो कला का जो स्टूडेंट है, जो आर्ट पढ़ते हैं, उनको और ध्यान से इसको देखना पड़ेगा कि घोड़ा खड़ा हुआ नहीं बनाया है, हॉर्स is galloping, ऐसा लग रहा है कि घोड़ा आगे को दौड़ रहा है।
हम्म।
पंछी बैठा हुआ नहीं बनाया है, लेकिन पंछी भी फ्लाइट के बीच में है, मतलब उसके भी पर खुले हुए हैं। और पीछे अगर आप पर्सपेक्टिव को देखेंगे उसमें भी हम देख सकते हैं ध्यान से कि कैसे एक पंछी का जोड़ा बना हुआ है बीच में और पूरा स्काईलाइन है लास्ट में एंड तक। तो पोर्ट्रेचर का मतलब केवल केवल एक फेस का क्लोजअप ही नहीं, बल्कि उनका जो पूरा पर्सोना होता था, जो उनका पूरा कैरेक्टरिस्टिक होता था, वो निकल करके आता है पोर्ट्रेचर में।
और एक चीज़ है इसमें बैकग्राउंड एंड फोरग्राउंड का जो कलर कॉम्बिनेशन है ये भी बहुत ही खूबसूरत है, जिससे हमें पूरी तरह से पोर्ट्रेट को पता चल रहा है कि ये हॉर्स जो दौड़ रहा है एंड पंछी जो उड़ रहा है, इससे पूरी तरह से पता चलता है कि इतनी माइन्यूट तरीके से उन्होंने, मतलब उसने सूक्ष्म स्टाइल जिसको कहते हैं लघु चित्रकला, तो ये जो fore foreground and background का जो डिफरेंस उन्होंने बनाया है बहुत ही खूबसूरत है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। Now this is a masterpiece of Golconda art. Now if you look at it carefully, कोई भी देखेगा देखेगा कि एक घोड़ा है जो गैलपिंग कर रहा है, जिसने एक पैर उठाया हुआ है और थोड़ा सा मोशन में है। लेकिन अब आप ध्यान से इस घोड़े को अगर देखेंगे, it is composed of multiple human figures. वो अलग-अलग लोग हैं जो घोड़े के अंदर बनाए गए हैं और घोड़े का एक शेप उकेरा गया है। तो आ, किस ये इसको हम बोलते हैं कॉम्पोजिट हॉर्स या कॉम्पोजिट फॉर्म, जिसमें बहुत ये एक दक्कन कला की एक विशेषता रही और ऐसा नहीं है कि ये दक्कन में ही आया, ये पहले भी एग्जिस्ट करता था।
हम्म।
हमें अपनी मूर्ति कला में भी ये देखने को मिलता है कि कॉम्पोजिट एनिमल्स किस तरीके से तैयार किए जाते थे, जिसमें आ, जो शरीर होगा वो चिड़िया का होगा, जो पूंछ होगी वो वो मगरमच्छ की होगी, जो मुँह होगा वो किसी और जानवर का होगा। तो ऐसे कॉम्पोजिट फीचर्स हमें देखने को पहले भी मिलते थे कला में, लेकिन ये जो हम देख रहे हैं ये एक बहुत ही दिलचस्प काम है।
हम्म।
और आप इसको ध्यान से अगर इसका गोल्डन वाला जो गोल्ड से जो काम किया गया आप उसको देखिए तो ऊपर देर आर ड्रैगन्स, उड़ते हुए ड्रैगन है, पर्शियन बादल बने हुए हैं, क्रेन्स बने हुए हैं, और हमें ये पता ही नहीं चल रहा है कि ये घोड़ा ज़मीन पर चल रहा है या आकाशी घोड़ा है।
जी।
लेकिन कलाकार ने जो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे घोड़े के मुंह के पास जो एक पेड़ बनाया है उससे हमें ज़मीन का थोड़ा सा एहसास होता है कि ये this horse is based on the ground. And again जो कॉर्नर्स हैं तो ना कलाकार न केवल सेंटर पॉइंट को खूबसूरती से उकेर रहा है, बल्कि जो पूरा पूरा painting has to be an experience, तो न कि उसका विषय पर ही ध्यान नहीं है, लेकिन विषय के जो आसपास उसको जिस तरीके से मार्जिन्स बनाने हैं, जिस तरीके से बॉर्डर्स बनाने हैं, वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट एक ये है। अब ये जो है ये पोर्ट्रेचर है गोलकुंडा का, ये हमने कला देखी और ये गोलकुंडा के सुल्तान हैं जिनको हम देख रहे हैं अभी स्क्रीन पर। और इनका भी आप पोर्ट्रेचर ध्यान दीजिए कि ये अपनी तलवार के साथ हैं जिस तरीके से बैठे हुए हैं, और साइड फेस हैं।
साइड फेस, हाँ।
He is looking at the at his side and he seated on a royal stool, on a royal चौकी, उस पर वो बैठे हुए हैं। और उनका स्टैंड देखिए आप कि किस तरीके से बनाया है। एक हमने देखे थे जो हॉकिंग कर रहे हैं, एक हमने देखे जो तंबूरा बजा रहे हैं, और एक हैं जो कि यहाँ पर he is with his sword. तो अब पोर्ट्रेचर से आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा मैं आपको कैलीग्राफी के बारे में बताती हूँ। तो कैलीग्राफी जो इस्लामिक कला है उसका एक बहुत इम्पॉर्टेंट भाग है कैलीग्राफी, और उसमें कितनी खूबसूरती से अलग अलग कैलीग्राफीज हुआ करती थी। नस्क, नस्तालीक, सुल्स, कुफिक, इन सब अलग अलग स्टाइल ऑफ राइटिंग में जो कुरान की आयतें होती थी, जो और चीज़ें होती थी, वो लिखी जाती थी। जो हम अपने सामने देख रहे हैं स्क्रीन पे इस वक्त, ये है किताब नौरस और ये बीजापुर की आर्ट है। और यहाँ पे हमें कैलीग्राफी दिख रही है हमारे सामने, इसमें भी हम देख सकते हैं पूरा गोल्ड स्प्रिंकलिंग है। तो ये वाकई में जिस सोने चांदी के हम लोग आभूषण बनाते हैं, कला उनके लिए इतनी प्रेशस थी, इतनी महत्वपूर्ण थी कि वो कला आ, कला में इस्तेमाल करते थे गोल्ड का, सिल्वर का, अलग अलग प्रेशस सेमी प्रेशस स्टोन्स का। और एक तो हो गया, इसमें दो चीज़ें हैं इस कैलीग्राफी में देखने की। एक तो हो गई दी आर्ट ऑफ राइटिंग और दूसरी है the art of making geometrical patterns, जिसे कि हम इस्लामिक कला में बोलते हैं अरबिस्क। तो वो किस तरीके से पैटर्न से पैटर्न बनते हैं, देयर इज़ रिपीटिशन। अब हम अपने लास्ट सेंटर की तरफ आए हैं जो कि है हैदराबाद।
जी।
ये जो हम देख रहे हैं ये एटीन्थ सेंचुरी का मैन्यूस्क्रिप्ट है और इसको बोलते हैं तुजुक आसिफिया। अब तुजुक क्या है, आ, कई लोग सोचेंगे तुजुक is called is a diary. तो जैसे तुजुक बाबरी, तो बाबर ने अपनी डायरी लिखी, उसको हमने बोला तुजुक बाबरी। तो हम में से बहुत लोग होते हैं जो अपनी डायरी अभी भी लिखा करते हैं।
हम्म।
और ये उस समय से प्रैक्टिस में था कि राजा अपनी डायरी लिखते थे कि उन्होंने रोज़ क्या किया, किससे मिले, कौन मिला, कारोबार कैसे आगे बढ़ेगा, राज राज सिंहासन कैसे चलेगा, ये सारी बातें। और ये बहुत एक मेरा फेवरेट ये मैन्यूस्क्रिप्ट है तुजुकी आसिफिया। और इसमें यदि आप ध्यान से देखें तो जैसा मैं बताती थी, एक तरफ कैलीग्राफी और एक तरफ पेंटिंग, और जो हम देख रहे हैं ये है मैप ऑफ हैदराबाद जो कि हमारे सामने है। और आप ध्यान से देखिए कि किस तरीके से आर्टिस्ट ने छोटा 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 करके पेंट करके पूरे हैदराबाद सिटी को बनाया है। और सेंटर में मैंने जूम इन जो पोर्शन किया है राइट साइड में आप देखिए, उसमें राजा बैठे हुए हैं और एक फ्रेंच मैन के साथ वो बातचीत कर रहे हैं। एक जो आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं वो है हैदराबाद का अल बुराक। अब जो बुराक है, बुराक है क्या? बुराक माना जाता है कि वो एक सेलेस्टियल पंछी है, एक माइथोलॉजिकल फिगर है जो कि इस्लाम में जिसका बहुत महत्व है, उसका प्रॉफिट मोहम्मद से रिलेशन है और वो उनको ले करके जाता है, उड़ा करके ले करके जाता है।
हम्म।
और ये भी आप ध्यान से देखिए पूरा कॉम्पोजिट है। The face is of a woman, the body is of a lion और tail is of a different animal and so on and so forth. कोई भी कला कैसे खिलती है, कैसे उसका प्रॉस्पेरिटी या कैसे उसमें अलग-अलग आयाम आते हैं, वो इसी वजह से आते हैं कि उसमें कितनी कला मिलती है। ये एक बहुत फैसिनेटिंग मैन्युस्क्रिप्ट है जिसका नाम है अजाइबुल मखलूकात। और ये जो हम देख रहे हैं कला, ये बीजापुर की है। और अजाइबुल मखलूकात बेसिकली एक ऐसी बुक है जिसमें प्लैनेट्स के बारे में, कॉस्मोलॉजी के बारे में, एस्ट्रोनॉमी के बारे में, आ, कितने सारे प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे, कीड़े मकोड़े क्या क्या होते हैं, ये उसका एक तरीके से आप समझ लीजिए एक इंसाइक्लोपीडिया है। और अब हम इसके कुछ चित्रों को देखते हैं कि किस तरीके से दिखाया जाता था। जब मैंने आपसे कहा कि प्लैनेट्स बनाए जाते थे, ये एक सूर्य का चित्र है, सूर्य भगवान।
और ये बना हुआ है, हमें साफ पता चल रहा है because he is radiating, उनके पास से बीम्स निकल रहे हैं, हमें साफ पता चल रहा है कि ये सूर्य है। Similarly this is moon. This is very interesting. This इसमें बना क्या हुआ है कि एक फीमेल बैठ करके एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजा रही है और इसको जब हम इसका जो नाम दिया है, जो इन लोगों ने मैन्यूस्क्रिप्ट में नाम लिखा है, उसका नाम है जोहरा। और जोहरा क्या है? Zohra is the planet Venus that has been painted here. तो प्लैनेट्स के ह्यूमन मैनिफेस्टेशंस हैं, प्लैनेट्स का मानवीयकरण करके उनको दिखाया गया है। ये बुध हैं, this is Jupiter. And how do we know? क्योंकि वो ग्रीन कलर का वो पहन करके बैठे हुए हैं। uh, इस तरीके के एंजल्स उसमें देखने को मिलते हैं, वेरी वेरी फैंटास्टिकल सीन्स। जैसे मैंने बताया कॉम्पोजिट एनिमल्स हुआ करते थे, ये कॉम्पोजिट एनिमल्स का एक नमूना है कि कैसे अलग-अलग एनिमल्स के अलग-अलग एलिमेंट्स लेकर के कंपोज किया है। एक बहुत खूबसूरत चीज़ जो पेंट होती है वो है रागमाला की।
जी। जी।
रागमाला हम कहते किसे हैं? हम ये जानते हैं राग क्या है, जो अलग-अलग स्वर हैं, कुछ स्वरों को मिला करके राग बनते हैं। और हिंदुस्तानी या कर्नाटक शैली, जो भारत में दो तरीके का जो एक शास्त्रीय संगीत गाया जाता है, कर्नाटक और हिंदुस्तानी, दोनों में ही राग का इस्तेमाल होता है।
हर चीज़ में राग।
अब राग क्या है? कुछ स्वरों को जोड़ करके राग बनाया जाता है। और ऐसे ही जो राग हैं उनकी हमारे शास्त्रों में उनकी वाइफ्स भी हैं, जिनको हम रागिनी कहते हैं। और राग और रागिनी के मेल से राग पुत्र होते हैं।
हम्म।
तो इस तरीके के अलग-अलग, ये बड़ी बढ़िया बात है जो गाने की चीज़ है, जो स्वर की बात है, जो शुद्ध कला है, जो सुनने की कला है, उसको चित्रों में किस तरीके से उकेरा जाता है। जैसे कि हमने देखा वीनस प्लैनेट को कैसे इंसान के रूप में, एक सुंदर लेडी के रूप में दिखाया गया। ऐसे ही जो, जो राग थे उनका ह्यूमन मैनिफेस्टेशन इमेजिन किया, उनका मानवीयकरण किया गया कि अगर भैरव राग है तो वो कैसा दिखेगा, अगर भैरवी रागिनी है तो वो कैसी दिखेगी, अगर हिंडोल है राग तो वो कैसा दिखेगा। तो जो एक बीजापुर सेंटर था दक्कन का, उसमें बहुत सारी ऐसी चित्रकला बनाई गई जो कोई ना कोई राग को दर्शाती थी। और इससे ये भी पता चलता है जो सुल्तान थे, जो राजा थे, उनकी संगीत के प्रति कैसी रुचि थी, कला के प्रति तो थी ही और संगीत के प्रति भी कैसी रुचि थी। जैसे कि अगर आप ये पेंटिंग देखिए जो आपके स्क्रीन पर है, इसमें पूरा पूरा जो पूरी श्री राग की जो वाइफ है उनको किस तरीके से दिखाया गया है। अगेन पूरा वर्टिकल पेंटिंग है अगर आप उसको देखिए, और वो डिवाइडेड है foreground, middle ground, background, इस तरीके से पूरा पूरा पेंटिंग डिवाइडेड है। और ये बीजापुर का एटीन सेंचुरी का पेंटिंग है। दूसरी राग जो हम अपनी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं वो है राग मारू, और ये है बीजापुर की राग। और इसमें आप देखिए जो सेंटर में बने हुए हैं वो है राग मारू। तो आ, मारू राग, मारू बिहाग, हम जो आ, संगीत जानते हैं वो सब जानते हैं इस इस राग के बारे में। और जब हम लिपि की बात कर रहे थे या जब हम कैलीग्राफी की बात कर रहे थे तो हम अरबी फारसी कैलीग्राफी देख रहे थे, और साथ ही में हम ये देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर संस्कृत में आ, उसका वर्णन किया गया है। और ये कुछ तरीके की रागिनी है। ये पेंटिंग आपने कई बार देखी होगी जिसमें एक स्त्री को दिखाया जाता है हिरन से उसके आसपास रहते हैं, उसको हम राग तोड़ी कहते हैं।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। और आज हमारे साथ आप आके ये जो Deccan school of art के बारे में आपने जो चर्चा किया है, हमें आशा है लर्नर आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। और मैडम आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपको यहाँ पे यहाँ आए, आप अपना समय यहाँ पे दे हमें दिए दिए हैं।
Thank you, thank you.
और thank you so much learner.